आकर चार लाख चोरासी जात जीव जल थल नभ बासी सीय राम में सब जग जानी करओं प्रनाम जोरी जुग पानी प्यारे बच्चों मैं डॉक्टर चारु शिला सिंग हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत करती हूँ बच्चों पिछली कक्षा में आपने कुछ अभिराम दोहे पढ़े थे लेकिन आज जिन पंक्तियों से कक्षा की सुरुवात हुई है आपने एक अनुमान लगा लिया होगा कि आज पिछली कक्षा में अभिराम दोहे लेकिन आज जो हमारा विशे है वो प्रभु स्री राम ही है तातपरे आपने महसूस किया कि मैंने कहा सबकुछ राम मैं हो गया तो निसन देह जो आज हमारा विशे है वो प्रभु स्री राम के जीवन का वो अन्ष है जो बहुमूले है वैसे तो सबकुछ मूलेवान है लेकिन कहते हैं ना कि जीवन में कुछ समय होता है जो आपको कहां से कहां पहुचाता है हम भगवान स्री राम के जीवन के उस अंश को पढ़ने जा रहे हैं जहां से मर्यादा पुरुशोत्तम भगवान स्री राम हमें मिले थे जो प्रभु जो राम जी वन को गए थे वो कौन थे वो दशरत नंदन राम थे लेकिन जो वहाँ से लोट कर आये थे वो मर्यादा पुरुशोतम भगवान स्री राम थे आज का जो हमारा विशय है सब कुछ राम मैं की बात हो गई है तो आये इस अभिराम इस रमडी राम में माहौल को जीवन्त करते हैं आज हम और आप मैथली सरण गुप्त जी की बहुचर्चित रचना जो खंड कावे है पंचवटी और आपकी पाठ पुस्तक में कावे खंड के अंतरगर संकलित है तो आज का जो हमारा प्रकरण है बच्चों पंचवटी भाग एक भाग एक इसलिए क्योंकि पाठ बढ़ा है हम दो दिनों में पढ़ेंगे रचाईता मैथिली शरण गुप्त जी मैं प्रस्तुत करता डॉक्टर चारुशिला सिंग आज़े बच्चों आगे बढ़ें और सबसे पहले प्राप्त करते हैं पाठ का एक संचिप्त परिचय कि क्या है इसमें क्योंकि आप जानते हैं कि ये जो सामानने सा एक हम परिचय प्राप्त करते हैं ये पूरे पाठ में हमारे लिए बहुत ही उपयोगी सिद्धू होता ह और ये सामान में जानकारी आपको पूरे पाठ को ग्राह करने में एक विशेष्ट योगदान देता है तो इसकी उपेक्षा हम नहीं कर सकते परिचे के महत्व से हम और आप दोनों ही परिचित हैं आए अविलंब प्राप्त करें पाठ का एक संचिप्त परिचे आपके समक्ष परिचे ध्यान दे बच्चों जो शीरशक है जो पढ़ेंगे आज पंचवटी के नाम से ही आपकी पाठ्थे पुस्तक में संकलित भी है और ये बहुँ चर्चित खंड कावे है पंचवटी अभ भाग एक अर्थात आज एक भाग हम पढ़ेंगे रचाइता मैथिली सरणगुप्त जी भी है पहले भी मैंने बताया है कि रचाइता या सरजक शब्द का प्रयोग क्यों करते हैं क्योंकि कावे जो है रिदय से स्वतह प्रसूत होता है इसे रचा जाता है लिखा नहीं जा आगे बढ़े भाषा खड़ी बोली अब जब भाषा खड़ी बोली ही है तो आप समझ रहें कि जो विशय है बहुत आसानी से हम तक आप तक हमारे मानस तक हमारे रिदय तल तक बहुत ही आसानी से उतर जाएगा क्योंकि बच्चों जब भाषाई एकता होती है तो विशय क कितना ही आसान सरल क्यूं न हो अगर भाशाई एकता नहीं होती तो थोड़ी कठिनता हम और आप महसूस करते हैं तो क्यूंकि ये हमारे हर दिन के व्यवहार की भाशा है इसलिए जो ये विशय है बहुत आसानी से हमारे और आप तक पहुंचेगा और जब बात ही हो रही है मानस सहज ही साकार वो उड़ता है जैसे ही हम भगवान राम का नाम लेते हैं तो आप जान ही रहे है कि ये मन मानस जो है वो उसमें कुछ न कुछ चलने लगा है हम मानसिक रूप से भी पूरी तरह तैयार हो चुके हैं आगे देखें शैली क्या है देखें बच्चों बात ह पढ़े हुए ना कि ये खंड काव है तो जिस तरह का है बड़ा है तो हर अन्ष में तरह तरह की भाव आए हैं जहां जैसी पंग्तिया आए हैं जो कभी को कहना है तो कई सारे भाव के रूप हमारे समक्षाएंगे जो शैली है देखे उसमें क्या-क्या गीतात्मकता तो हई ह चित्रात्मक, वण, नात्मक, भावात्मक और जो ये रूप है शैली के ये विविद दिख रहे हैं ये आप अभी पंग्तियों में महसूस भी करेंगे पंचवटी को पढ़ते हुए और आगे देखे जो चंद है वो मात्रिक चंद है आपने पढ़ा भी है चंद के प्रका पुदार अभूतेवं शांत तो जैसे जैसे पंग्तियां आएंगी उसी तरह ये विविद रूप हमारे समक्ष आएंगे और पंग्तियों से होते हुए हमारे और आवक के मन मानस में उतरेंगे आये देखते हैं जो ये अदभूत स्रिजन है इसके जो स्रिजन करता है उन परिचय की और और एक संचिप्त परिचय कवी का हम और आप प्राप्त करते हैं। पैठा लें कि कभी ये विस्मृत ना हो सकें और वस्तुतह देखा जाए तो आपका व्यक्तित्व और आपका कृतित्व दोनों ही अविस्मृण यह है कैसे आई एक संचिप्त जानकारी लें नाम मैथिली शरण गुप्त पीता का नाम स्री राम चरण गुप्त आगे देखे जन्म जो है वो सन 1886 इसवी में हुआ किस जगे हुआ है ध्यान दीजे जन्म स्थान गुप्त जी का जो जन्म है वो चिरगाव जहांसी में हुआ जो उत्तर प्रदेश में ही स्थित है लेखन विधा जो आपकी है वो है कावे जो हम आप पढ़ रहे हैं भाशा देखें जोशों से मुक्त है तो आप ध्यान दे की भाशा के स्वरूप पर भी ध्यान दे शैली देखें कि किन-किन शैलियों में आपने काम किया है लिखा है प्रबंध आत्मक अलंग कृत उपदेश आत्मक विवरड आत्मक और मिस्र इतने रूपों में आपकी रचनाओं को आप वस्त होता है किसी कवी किसी लेख़क के जीवन का जो सबसे महत्वपूर योगदान होता है जिसके लिए वो युगों हमारे आपके मानस में और आमजन जीवन के मानस में पैठ बनाते हैं वो खशेत्र यही है स्रिजन का रचना का तो यहाँ ध्यान दें जो महत्वपूर रचनाएं हैं वो कौन कौन सी हैं भारत भारती साकेत यशोधरा द्वापर जै भारत विश्णुप्रिया पंचवटी आदी ये वो महत्वपूर रचनाएं जिनके लिए आप लगभग हर समय में प्रासंगीक रहें हैं और रहेंगे हम आप आपके इस योगदान के लिए कभ भी बात होगी भारत माता की जब भी बात होगी असमिता की और अपने यहां के वैभों की आप सहज ही साकार हो जाएंगे क्योंकि जो आपका चरित्र रहा जो आपका कृतित्व रहा वो ऐसा ही था आपने अपनी मा के यशोगान में अपनी लेखनी खूप चलाई है आप राश्ट्र और आगे बढ़ते हैं बच्चों अभी चर्चा को थोड़ा सा विस्तार मैं दूँगी देखें जन्म आपने अभी देखा 1886 भी मृत्यू देखें सन 1964 भी साहित में फ्थान आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि यहां बहुत विस्त्रिद रूप में न लिखकर सिर्फ इतना ही लिखा है मैंने राश्ट्र कवी के रूप में क्योंकि वस्तुत है आपको तो यह एक छोटा सा वाक्य दिख रहा है और राश्ट्र कभी कहना एक शब्द दिख रहा है लेकिन सच कहें तो यह पूरे जीवन की वो थाती है वो पूजी है वो निधी है जिसे हम और आप संजो कराभी वर्षों जाने कब तक लेकर चलते र पाएंगे क्योंकि यह उपाध यूहीं नहीं मिलती आपकी प्रज्यां आपकी मेधा आपके कर्म ही रहे जो आपको इस रूप में स्थापित कर दिया गया क्योंकि यह उपाध बहुत बड़ी होती है यूहीं नहीं मिलती और एक प्रसंग जो आपके लिए है कहा जाता है देखें बच्चों अभी पिता का नाम हुआ था कि राम चरण गुप्त जी तो आप जानले ये भी कवी थे कुछ चीजें हम अर्जित करते हैं लेकिन कुछ वनशानुगत हमें और आपको प्राप्त होती हैं ये हम सभी जानते हैं तो अगर कहें तो जो ये दक्षता थी ये जो काव्यात्मकता थी ये जो अभी रूचि थी लेखन की स्रेजन की वो गुप्त जी को अपने पिता से ही कह सकते हैं विरासत में मिली हुई थी क्योंकि आपके पिता भी कवी थे और कहते हैं कि गुप्त जी छोटी आयू में एक छप्पय लिखते हैं एक छोटी कविता और अपने पिता को दिखाते हैं पिता आतिया आहलादित हो जाते हैं और उस आहलाद में उस प्रसनता में उस मोह में अपने पुत्र को सुकवी होने का आशीष प्रदान करते हैं पुत्र ने भी उस आशीस को जी लिया जीवन्त कर दिया और इतना लिखा ऐसा लिखा इस रूप में लिखा कि वो राश्ट्र कवी के रूप में हम और सब के बीच हमारे मानस में मन में हमारी किताबों में और हर जगह स्थापित हो गए राश्ट्र कवी के रूप में तो बच्चों ये एक संचिप्त चर्चा कवी के बारे मुही, बहुत सारी उपाधिया, बहुत सारे नाम, बहुत कुछ आपने प्राप्त किये हैं, आप सभी वेश्तरित रूप से अपनी पुस्तकों को पढ़िएगा, जानिएगा, ये एक संचिप्त चर्चा हुई, आईए अब मुख्य विशय की ओर चलें और सबसे पहला काम पाठ का मूल भाव पाठ के मूल भाव से परिचित हों मूल भाव अर्थात वो केंद्रिय भाव वो प्रधान भाव जिनको लेकर सरजना हुई है जैसा कि आपने अभी सुना कि ये पाठ बड़ा आप दो दिनों में पढ़ेंगे तो जो जो अंश हमारे और आपके समक्ष जो चरण आएंगे लंबा है नौ है तो आज हम ये जो तीन पढ़ने वाले हैं उसके केंद्र में कौन से भाव प्रधान है उसकी एक संचिप्त चरण यहां आपके समक्ष है आगे इन ही पंक्तियों को हम विस्तार देंगे तो जान ले आज वही मूल भाव आपके समक्ष है जो हमार आप आज पढ़ेंगे देखें पाठ का मूल भाव तो जो पहला खंड आपके समक्ष आएगा देखें उसमें क्या है उसमें कभी ने पंचवटी के प्राकृतिक सौंदरे का सजीव चित्रण किया है ये सजीवता क्या होती है ये अभी आपके समक्ष आने वाला है जो दूसरा है उसमें प्रहरी के रूप में लक्षमण का सौं विश्ताएं हैं उसका वर्ण किया गया है इनी भाओं को आगे पंक्तियों में विस्तार दिया गया है आईए चलते हैं विस्तरित अर्थों में प्रवेश करते हैं और जानते हैं पंचवटी के उस सौंदर्य को उस आहलाद को जिसके कारण ये जो नाम है देखें ये जो माता सीता के साथ और अपने छोटे भाई लक्षमन के साथ वनवास के दिनों में इस जगह पर रहे थे तो ये एतिहासिक महत्व है इससे आप परिचित हैं क्योंकि ये जन जन तक और हर मन तक अपनी जगह बना चुका है ये किसी पहचान का मोहताज नहीं पंचवटी कहते ही सहज रूप से साकार हो जाता है हमारे मानस में चाहे रामचरित मानस की बात करें रामचंद्रिका की बात करें साकेत की बात करें बहुत सारी रचनाएं लिखी गई हैं आज हम गुप्त जी की पंचवटी खंड कावे से ये कुछ अंश पढ़ रहे हैं आईए तो देखत लेगे कि क्या है इसमें सबसे पहला काम हम और आप क्या करेंगे सबसे पहला जो हमारा काम है बच्चों वो है पाठ का पाठ के महत्तों से हम सभी परिचित है कि सामान में होता है एक छंद विधान के आधार पर होता है काव वही सार्थक है वही अर्थवान है वही प्रभाव पूर्ण है वही कणड़ प्रिय है वही मानस तक मन तक उतर पाता है जो वास्तविक रूप में पढ़ा जाता है यानि जिसका पाठ सही धंग से किया जाए वही मन और मानस को मतता है तो सबसे पहले इन पंक्तियों का पाठ करते हैं उसके बाद नहीं दर्थों की ओर चलेंग चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबर तल में पुलक प्रकट करती है धरती हर तत्रणों के नोकों से मानों जीम रहे हैं तर भी मंद पवन के जोंकों से तो जिस गीतात्मकता की बात हुई थी जिस गेता की बात हुई थी वो यही आईए अब नीत अर्थों की तरफ चलते हैं कि कभी क्या बताना चाह रहे हैं इसमें अभी आपने मूल भाव में जाना कि पंचवटी कि सोंदर एका वर्डन किया गया है कि कैसी आभा है जहां राम भगवान स्री राम की उपस्थिती हो वो जगह तो स्वयम ही अभी राम हो जाएगा तो वो कितना अभी राम है कैसा है प्रकृत किस तरह उलसित है इसी कवर्ण इन पंक्तियों में किया गया है ध्यान दे कि कभी क्या कहते हैं चार चंद की चंचल किरणे खेल रही है जल्थल में कि प्रभू है उस समय पटी का जो सौंदार है रात्री का प्रहर है चार चंद की चंचल क्यों कि जब बात चंद्रमा की होती है आप समझ जाते हैं कि कभी की बात हो रही है तो कभी कहते हैं कि चार मतलब सुंदर और चंद मतलब चंद्रमा सुन्दर चंद्रमा की चंचल किरणे चंचल क्यों कहा? बच्चों ध्यान दीजे चंचल इसलिए क्योंकि एक जगह ये किरण नहीं है ये फैली हुई है तो जो चंचल है वो हर जगह यहां वहां जहां तहां हर जगह होता है इसलिए इन किरणों का और किरणों का प्रसार भी ऐसे ही होता है तो कभी कहते हैं कि सुन्दर चंद्रमा की चंचल जो किरणे है वो खेल रही है जल थल में कि वो जल में और थल में कि जो भूमी है और जो जल है दोनों पर वो खेल रही है स्वक्ष चांदनी बिच्छी हुई है अवनी और अंबर तल में वो कहते हैं कि एक स्वक्ष यानी निर्मल चांदनी बिच्छी हुई है कहां से बिच्छना मतलब फैला हुई न आवनी और अंबर आवनी मतलब प्रित्वी और अंबर मतलब आकाश कि वो वहां से लेके यहां तक धर्ती से आकाश तक स्वक्ष चांदनी निर्मल चांदनी जो छिटकी हुई है बिखरी हुई है तो ऐसा लग रहा है कि सुंदर चंद्रमा की चंचल किरणी वो जल्थल में खेल रही है आगे पुलक प्रकट करती है धर्ती हरित त्रिणों के नोकों से और जब ये भगवान की उपस्थिती वहां है तो जो ये आहलादित वातावरण है जो ये मनहर वातावरण है जो ये मोहक वातावरण है उसमें देखिए कि क्या कहते है पुलक पुलक मतलब प्रसनता आहलाद पुलक प्रकट करती है धर्ती हरित त्रिणों के नोकों से यह जो धरा है वो इतनी आहलादित है इतनी प्रसन्न है लेकिन वो अपनी पुलक यानी अपनी प्रसन्नता कैसे प्रकट कर रही है हरित त्रिणों के नोकों से वो जब नोक घास के जो हरे हरे घास उनके नोक हिल रह तो ऐसा पता चल रहा है कि जो धरती हो अपनी प्रसंदता प्रकट कर रही है मानो जीम रहे हैं तरु भी मन्द पवन के जूंकों से और जो मन्द पवन धीरे धीरे जो हलकी ठंडी हवा बह रही है तो उससे मानो जीम मतलब जूमना हिलना मानो जीम रहे हैं तरु मतलब पेड भी मंद पवन के जोंक से कि जो धीरे-धीरे हलकी पवन जो मंद पवन बह रही है जो हवा चल रही है वो भी प्रसन है और उसके साथ जो तरु है जो पेड़ है वो भी मानो जूम रहे हैं कैसे प्रसन होकर आहलादित होकर क्योंकि आज वहाँ प्रभु स्री राम विराजे है तो जो ये प्राकृतिक सौंदर है पंच्वटी का वो अदभुत कवी के शब्दों में हमारे और आपके समक्ष कवी ने बहुत ही सुंदरवरण किया कि धरती से लेके आकाश तक सब कुछ अतियाहलादित है और उसमें उन्होंने चंद्रमा को भी ले लिया धरा को भी ले लिया घास को भी ले लिया ब्रिक्षों को भी ले लिया पवन को भी ले लिया आप देखें ये जो आहलाद का प्रसार इन पंक्तियों से है वो हमारे और आपके मन मानस में भी उतर रहा है और गुप्त जी कि य जो कौशल है यह हमारे और आपके मन को बाध भी रहा है आए और आगे बढ़ते हैं बच्चों और देखते हैं अगली पंक्तियों को अब आप देखिए दूसरे में बात की गई लक्षमड के बारे में यहां बताया जा रहा है कि वो प्रहरी बने है तो कैसे है क्या है चलिए देखते हैं क्या है इन पंक्तियों में सबसे पहले पार्ट पंचवटी की छाया में है सुन्दर पर्ड कुटीर बना उसके सम्मुख स्वक्ष शिला पर धीर वीर निर्भीक मना जाग रहा यह कौन धनुर्धर जब कि भुवन भर सोता है प्रश्न वाचक भोगी कुसुमा युद्य योगी सा बना द्रिष्टिगत होता है बच्चों देखें कि अदभुत सौंदर है बात सिर्फ इतनी कहनी है कि जो लक्षमण है वो क्या कर रहे हैं वो राज्य के सुखों का भोग करने के लिए बने हैं लेकिन योगी बन कर दिख रहे हैं लेकिन जिस तरह से यह सौंदर यहां इन पंक्तियों में वर्डित है वो अदभुत है आए चलते हैं और पूरे अर्थ को जानते हैं इसके मर्म को समझते हैं और हम भी जीते हैं उस पंचवटी के सौंदर को इन पंक्तियों के माध्यम से जहां हम और आप यूँ ही तो पहुँच नहीं सकते वो प्रभु हैं आराध हैं लेकिन उनकी इस जीवन लीला को इस जगह को जहां वो रहे इसकी रमडियता को इसके सौंदर को हम और आप गुप्त जी की इस बहुचर्चित रचना पंचवटी के माध्यम से अवस शेही महसूस कर सकते हैं और इसको अपने मानस में बिठा सकते ह आईए देखें अर्थ पंचवटी की छाया में है सुन्दर पढ़ कुटीर बना आपका भी क्या कहते हैं कि जो पंचवटी है वो जो जगह है वो पंचवटी है आप जान रहे हैं कि पंचवटी की छाया में है सुन्दर पढ़ कुटीर बना कि जो पंचवटी है उसकी छाय जो पंच्वटी की छाया में सुन्दर बत्तों से कुटी बनी हुई है उसके सामने सम्मुख मतलब सामने और स्वक्ष मतलब साफ, निर्मल एक शिला है, पत्थर का खंड है उस पर धीर वीर निर्भीक बना उस पर एक धैरवान जो वीर है जो देखने से निर्भीक भी लग रहा है ऐसा कोई बैठा है अब देखे कवी की कलपना और वो कैसे इस बात को बता रहे हैं जाग रहा यह कौन धनुर्धर जब की भूवन भर सोता है प्रश्ण वाचक लगा है वो कहते हैं कि आखिर यह कौन है जो इस कुटिया के समक्ष बैठा है उसके सम्मुक बैठा हुआ है जब सारी स्त्रिष्टी सो रहे है जाग रहा यह कौन धनुर्धर क्यों कहा क्योंकि उनके साथ उनके कंदे पर धनुष है धनुष्वाण से वो युक्त है तो जाग रहा कि कौन सा धनुर्धर है जो ज ना हम सभी सोजाते हैं तो अगर कोई जाग रहा है तो क्यों जाग रहा है एक प्रश्ण वाचक है अब देखे क्या कहते हैं भोगी कुसुमायुध योगी सा बना दृष्टिगत होता है कभी कहते हैं कि भोगी कुसुमायुध ये कुसुमायुध जो लिखा हुआ बच्चों ये कामदेव के लिए है कामदेव अर्था जो सौंदरे के देवता है जो प्रेम के देवता है और पुश्प ही जिनके हथियार है जिससे वो काम करते हैं वो प्रेम और सौंदरे के देवता है तो कभी कह रहे हैं कि लक्षमण का जो सौंदर है जो दिख रहे हैं जो जैसा ये महसूस कर रहे हैं कहते हैं भोगी को सुमायुध योगी सा कि जो कामदेव की तरह सुन्दर है अभिराम है और जो राजी के सुखों का भोग करने वाला दिख रहा है जिसको भोगना चाहिए जिसकी कोमलता जिसकी वीरता जिसकी निर्भीकता जिसका धैर ये बता रहा है कि उ जब सारा भुवन सो रहा है तो ये धनुर्धर कौन है ये प्रश्न कवी कर रहे हैं। आगे और आगे चले। अब देखें यहां भी अभी लक्षमन की ही चर्चा है। अगली पंक्तियों में सबसे पहले इसके पाठ की बारी उसके बाद हम नेत अर्थों में चलेंगे। बहुत बड़ी बात कही गई है बच्चों और आप देखें तो किस तरह कवी ने कह दिया। आईए इन पंक्तियों में डूबते हैं इन में उतर जाते हैं क्योंकि जो गहरे उतरता है वही मोती प्राप्त करता है तो जो ये गंभीर अथ हैं वो हमारे और आपके अंदर घुलने के लिए तयार हैं लेकिन उसके लिए हमें और आपको मन से इसमें उतरना पड़ेगा इससे जोडना पड़ेगा आपने इस चर्चा को मन से सुन लिया तो कभी विस्मृत भी नहीं कर पाएंगे ध्यान दे अब कभी क्या कह रहे हैं किस वरत में है वरती वीर यह निद्रा कायोत्या की अभी आपने कि प्रश्नवाचक था कि ये कौन धनुर्धर है अब कहते है कि कौन सा ऐसा वृत ले लिया है कौन से ऐसी पतिग्या है व्रती वीर यह और इस वीर ने ऐसी कौन से पतिग्या ले लिया तहएं क्या वरत है अबरत लेलिया जिसके कारण आज वैराग के भाव कि सुखों का भोग जिसको राज के सुख का भोग करना चाहिए वो विपिन में अर्था जंगल में आ गया है बैठा आज विराग लिवाज वैराग लेकर इस जंगल में क्या कर रहा है बना हुआ है प्रहरी जिसका उस कुटीर में क्या धन है फिर वो कहते हैं कि बना हुआ है प्रहरी जिसका क्योंकि अभी आपने शुरुआत हुई कि एक कुटिया है और उसके समुख एक शिला पर बैठे हुए है लक्षमण तो अब कह रहे हैं बना हुआ है प्रहरी जिसका प्रहरी मतलब रखवाला जो होता उसके लिए प्रहरी कि ये आखिर किसका पहरा दे रहे हैं उस कुटी में ऐसा क्या धन है बना हुआ है प्रहरी जिसका उस कुटीर में क्या धन है कि उस कुटी में ऐसा कौन सा धन है कि ये वीर जो है प्रहरी बना है जिसकी रक्षा मेरत इसका तन है, मन है, जीवन है और वो धन कैसा है कि जिसकी रक्षा के लिए जिसकी रखवाली के लिए तन भी अर्पित है, मन भी अर्पित है, जीवन भी अर्पित है क्योंकि बच्चों आप जान रहे हैं कि जब वो जंगल है, जब वो विपिन है और वो कुटिया है समक्ष, तो सब कुछ अर्पित करना पड़ेगा वहाँ मन है, तभी तन बैठा हुआ है और जीवन इसलिए कहा क्योंकि जब जंगल है तो वहाँ जीवन का संकट भी है आप इसमें देखें इसमें बहुत ही गहरे अर्थ समाए हुए है तन है, मन है, जीवन है ये तीनों जुड़े हैं कि कभी कहते हैं ऐसा कौन सा धन है जिसके कारण इस वीर ने एक व्रत ले लिया है और अपना तन मन और जीवन सब अरपित कर दिया है इसकी रक्षा के हेत। आए, अब जो हमने अभी तीसरा पढ़ा उसके पंक्तियों के कावे सौंदरे की ओर चले ध्यांदे, यहां एक निर्भीक और कर्तवे निस्ठ प्रहरी के रूप में लक्षमण का सजीव चित्रन है भाशा आप परचित हैं सरलखडी बोली, शैली, वर्णनात्मक, अलंकार, अनुप्रास गुण ओज और रस जो था इन पंक्तियों में अदभुत था आए, कुछ कठिन शब्द आये थे वैसे तो मैं कहती हूँ हर पाट के बाद कि आप अवश्य पढ़ लिया करें फिर भी आपके समक्ष चार अर्थात सुन्दर अवनी मतलब पृत्वी पुलक मतलब प्रसन्नता पढ़ कुटी पत्तों की कुटिया कुसुमायुद कामदेव के लिए प्रयुक्त भुवन मतलब संसार आए और आगे चलते हैं ग्रिह कारे की उर अभी आपको पता ही है कि हमें दो भागों में इस पाठ को पढ़ना है तो आज आपके लिए कुछ ग्रिह कारे आप देखे क्या क्या आपको करना है कठिन शब्दों के अर्थ पुस्तक से आप पढ़ लें जिससे और भी आसानी से विशय आप तक पहुँच सके चार उचंद की चंचल किरणे खेल रही है जल्थल में उपर युक्त पंक्ति में अलंकार इसपस्ट करना है आपने अलंकार को पढ़ते हुए भी पढ़ा था और मैंने यही उदाहरण दिया था आप पहचाने प्रयास करें नहीं समझ में आएगा तो पुनह आपको बताया जाएगा और देखें शेश अन्शों का सस्वर पाठ घर पर करें सस्वर क्यों कहा गया क्योंकि बात गेयता की हुई थी और कावे के पाठ का एक तरीका है उस तरीके पर आप कावे का पाठ करेंगे तो ये पंक्तिया आपके मन-मानस में बैठ जाएगी संप्राप्ति हमने और आपने आज क्या पाया आज हम परिचित हुए हैं मैथिली शरण गुप्त जी के परिचै से क्योंकि हमने बहुत कुछ सुना है बहुत कुछ जाना है लेकिन आज पंचवटी की इन पंग्तियों के माध्यम से हमने महसूस किया है कि वास्तविक्ता में जो कहा जाता है वो कितना सत्य है और पंचवटी खंड कावे अगर इतनी प्रसिधी को प्राप्त है इतना गाया सुना समझा पढ़ा जाता है तो क्यों उसके कुछ अन्शों को हमने पढ़ा शेष के साथ पुने मुलाकात होगी आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद